ओम श्री गनेशायनमा माई डियर फ्रेंज तो आज हम एक नंबर की रीडिंग करने जा रहे हैं जिसमें हम आपकी टैरो रीडिंग करेंगे नंबर रिगार्डिंग तो मैं कहीं न कहीं कार्ड्स उन लोगों के लिए निकालूंगी जिनके डेट ऑफ बर्थ के और उसके कॉर्डिंग डेट पे बर्थ होगा तो फ्रेंज ये रीडिंग कलेक्टिव होगी जितनी आपसे मैच करें प्लीज उतनी लेजिएगा और आई होप आपको ये पसंद आए ये एक ओवरॉल रीडिंग होगी कहीं न कहीं आपको लाइफ में किन चीजों का ध्यान रखना है कि आप चीजें करनी चाहिए कि आप शैग गलतियां कर रहे हैं अपनी लाइफ में as of now या क्या improvements की जरूरत है तो कहीं न कहीं वो सारी चीजें आपके लिए applicable होती हैं तो friends थोड़ा सा उस हिसाब से मैं number reading करने लगी हूँ I hope आपको मेरा ये नया एक कोशिश पसं बंद आए और चलिए शुरू करते हैं फिर ऑल राइट सो my dear friends जिनका भी birthday 8 17 26 को आता है friends ये reading उन लोगों के लिए है तो जिनका भी नंबर का birth date का total 8 आता है तो देखते हैं friends किस energy में हैं आप लोग क्या आपके लिए guidance आ रही है five of swords आया friends सबसे पहला card the chariot okay night of wands two of swords पहले हम इने clarify करते हैं friends देखिए friends ये बहुती simple reading आईए कोई ऐसा लग नहीं रहा मुझे इसमें problem है कहीं न कहीं friends मुझे जहां तक लग रहा है आप एक ऐसे person से deal कर रहे हैं या तो वो आपकी बातों को समझ नहीं रहे वो आपके जादा मतलब या तो वो अपने काम में बहुत जादा busy रहते हैं बहुत जादा और कहीं नहीं आपको या तो उनसे बहुत जादा problem हो रही है इगो दिखाते हैं बहुत इस type से है या यह हो सकता है या आपके work related भी हो कि आपके boss आपको समझनी पा रहे हैं बहुत जादा काने की कोशिश कर रहे हैं कुछ इस type की कुछ competition type की jealousy type की feeling आ रही है और बहुत जादा आप शायद समझनी पा रहे हैं कि आपको करना क्या चाहिए आप बहुत जादा confused हैं बहुत जादा जबकि आप night of wants के साथ मुझे लग रहा है आप बहुत ही passionate अपने काम को लेके बहुत जादा sincere हैं serious हैं और आप चाहते हैं कि आपको या तो promotion मिले या relationship में है तो शायद next level जाना चाहते हैं बट अभी आप भी बहुत ज़दा confused हैं और समझ नहीं पा रहे है एट of cups से मुझे लग रहा है बापको लग रहा है कि मुझे यहां से निकल जाना चाहिए मुझे जगा देनी चाहिए आप बहुत ज़दा हार्टेक में हैं अपना दिल आपका ऐसे लग रहा है जैसे टूट सा गया है कि अब बस अब मैं और इसे जादों नहीं बरदाश कर सकता या कर सकती मैं नहीं face करूंगी मुझे मुझे बस अब यहां से निकलना है मैं अपनी life दूसरी ज जल्दी किसी भी चीज का decision लेना ना सही नहीं होता है तो थोड़ा सा आप भी समझदारी से चलिए हर चीज को अपने सारी options को टटोलिए कि कौन सी options आपके लिए सही है कौन सा life का देखे the lovers से मुझे पता लग रहा है कि कहीं नहीं जो भी एक हो रहना यह divine कर रहा है आपकी relationship से regarding है तो आपको आपके soulmate से मिलाने का plan है यह सारा और अगर आप अपने soulmate को समझ नहीं पा रहे है यह थोड़ा सा confusion आपको जैसे heartache कितना जादा है तो आप आपको वह यह कह रहे है आप growth manifest कीजिए अपनी life में थोड़ा सा positive रहने की कोशिश कीजिए क्योंकि मुझे कर आप शांती की तरफ बढ़ेंगे आगे चलके आप कामा वाटस की तरफ जाएंगे और यह वाले face से आप निकलेंगे क्योंकि मैं आप growth manifest कर रहे हैं अपने लिए और शुरुआत जरूर होगी देखिए the fool के card के साथ लग रहा है कि आप शुरुआत करेंगे क्योंकि अग आपकी रीडिंग में चाम से निकालूंगी और फिर मैं आपके लिए divine guidance निकालूंगी चामस देखते हैं आपको क्या खेहना चाहते हैं चामस के थू निकालते हैं देखिए तो चामस के थू आईए यह की आईए फ्रेंस तो की का मतलब है कि आपकी जो खुश्यू की चाब ये आप समझ पा रहे होंगे ये डेंजर का एक होता है जिसमें तो आप आने वाले कोई भी इनसान से जो आपको लग रहा है कि वो आपके लिए fruitful नहीं है जिसकी friendship fruitful नहीं है या relationship या काम तो आप थोड़ा सा stay away करिए उन चीजों से थोड़ा सा बचके रहिए थोड़ा सा अप अपने आपको positive लखिए और ये देखिए ये एक angel आई है friends तो divine आपके साथ है even ये खत्रा या ये problem आपकी life में आ रही हो और divine आपके साथ है ये angel आपके साथ है God is with you आप हिम्मत मत आ रही है number eight divine की guidance निकालेंगे a year from now कोई चीज अगर आपको लग रही है कि बहुत जदा delay हो गई है मेरे साथ हो नहीं रही है मुझे मौका नहीं मिल रहा है मुझे opportunity मिल नहीं मिल रही या अगर आपको लग रही कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो आपके लिए आज की date में भले ही बहुत ज आपके लिए फरक भी नहीं पड़ेगा आपको कि वो है भी के नहीं इतना जादा किसी चीज को अपने सर पे मत चड़ाओ किसी भी चीज को ना success को ना failure को ओके तो number eight I hope यह reading आपको बहुत जादा helpful हो और आपको clarity आई हो और अगर आपको reading पसंद आई है तो channel को please subscribe करो और reading क please like thank you so much